बिस्मिल्लायरमानी रहीम अस्सलामु अलेकुम वेलकम टू स्माइली फूड और मैं हूँ नाहिद आज हम बनाएगे जटपट से बनने वाली चटपटी बिंडी की सबजी इससे पहले भी हमने बिंडी का ठेचा बनाया था जिसे आपने बहुत ज्यादा पसंद किया था तो बिंडी की सबजी बनाने के लिए यहाँ पर देखें मैंने 500 ग्राम यानि आदा किलो बिंडी ली हूँ जब भी आप बिंडी बाजार से लाए तो याद रखें कि फ्रेश बिंडी लेना जो छोटे साइस की होती है तो वो लेना क्योंकि उसमें बीच कम होते एकदम है तो आप इसे कॉटन के कपड़े से साफ करके भी ले सकते हो तो अभी मैंने या भिंडी को धो कर रख ली हूँ थोड़ी देर मैं इसे पंखे की नीचे सुखने दूंगी उसके बाद हम इसकी कटिंग करेगे यहाँ पर भिंडी अच्छे से सूख गई थी तो मैंने पर है आप छोटे बड़े टुकड़े अपने एसाब से कर सकते हो और अंदर चैक भी कर लेना है कि भिंडी खराब ना हो तो यहाँ पर देखिए सभी भिंडी हमारी कट चुकी है हमने 500 ग्राम भिंडी ली थी उसमें से उपर नीचे का हिस्सा काटने के बाद इतनी भिंडी बच्ची है हमारी तो चलिए अब भिंडी की सबजी बना लेते हैं अब देखे, बिंडी की सबजी बनाने के लिए गयेस पर मैंने एक कडाई रख दियू, उसमें 3-4 चमत तेल डाल देते हैं, तेल गरम हो गया, इसमें हम थोड़ाँ सा जीरा डाल देगे, और जीरे को अच्छी तरा से तड़कने देते, जीरा अच्छी से तड़क गया है, द थोड़ा सा मेथी दाना को भी चटकने देते हैं तक इसकी खुश्बू तेल में आ जाए थोड़ी सी हिंग भी डाल देते हैं अब यहाँ पर देखिए साथ से आठ लैसन की कलिया लीओ मैंने और बारिक बारिक काट लीओ ये डाल देते हैं और लैसन को हलका सा सुनेरी होने तक हम फ्राइ करेगे बहुत ज्यादा जलाना भी नहीं है हलका सा सुनेरी होता है न तो लैसन की खुश्बू बहुत अच्छी आती है बिंडी में ये देखिए लैसन हलका सुनेरी हो गया है अब डालेगे इसमें हम प्यास तो यहाँ पर दो मीडियम साइस की प्यास को बहुत ज्यादा फ्राइ नहीं करना है हलकी सी प्यास नरम हो जाए न उसके बाद हम इसमें बिंडी दाल देगे थोड़ी से अलदी पावडर भी दाल देते हैं इस टाइम पर हम बंदी पावडर दाल देते हैं ना तो सब्जी का कलर बहुत बढ़ी आता है ये देखिए प थोड़ी देर के लिए पकाना है, क्योंकि भिंडी में जो चिकनाट होती है ना, जो एक लेस पना होता है, तो वो कम हो जाता है इस तरह से, तेज आज पर थोड़ा भूनने से, इस टाइम पर देखिए, अगर आपकी भिंडी में चिपचिपापन ज्यादा निकले, तो आप थोड़ा सा निम्बू का रजदाल देना, तो ये एक ट्रिक दे रही हूं मैं आपको, इस ते आपकी भिंडी चिपकेगी भी ने, आपस में और खिली-खिली बन कर तैयार होगी, और टेज भी बहुत बढ़ जाता है, तो थोड़ा सा निम्बू का रजदाल देना, तो ये नहीं, टेस्ट के साब से हम नमक डाल देते इसमें, एक चम्मच में लालमीच पाउडर दाल रहे हूं, आप अपने टेस्ट के साब से डाले, थोड़ा सा धनिया पाउडर भी दाल रहे हूं, और एक पींची में गरम मसाला डाल रहे हूं ये आपर, बिल्कुल थोड़ा सा डालना है अब चटपटे से फ्लेवर देने के लिए यहाँ पर मैं आदा चम्मत चाट मसाला डाल रही हूँ आप चाहे तो टमाटर भी डाल सकते हो इससे बिंडी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है अब अच्छी तरह से मिक्स कर लेते देखे बिंडी को पकने में बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगता है बहुत जल्दी पककर यह तैयार हो जाती है अब हम इसे धीमी आज पर पकने देगे ताकि हमने जो भी मसाले दाले उसका पूरा पूरा फ्लेवर हमारी बिंडी में आ जाए यह देखे अभी से कितनी बहतरी बिंडी दिक रही है हमारी ऐसे तो सबी लोग अपने घर में अपने तरीके से भिंडी बनाते ही रहते लेकिन एक बार मेरे तरीके से बनाएगा इंचालला सब को पसंद आएगी तो यह मैंने मसाले मिक्स कर दियूँ अब धककर मैं बिल्कुल धीमी आज पर इसे तीन से चार मिनट के लिए पकने दूगी बीच में आप चाहे तो एक बार चेक भी कर सकते कि नीचे से भिंडी जले नहीं यहाँ पर बिल्कुल तीमी आज पर तीन से चार मिनट और भिंडी को मैंने पका लिए और बीच में एक से दो बार चेक कर ली थी तो देखिए इस टीम में इस भिंडी अच्छी तरह से पक तो आप इस टाइम पर गैस तेज कर देना और तेज आज पर थोड़ा सा इसे भून लोगे ना तो यह भिंडी और ज्यादा क्रिस्पी करारी हो जाएगी लेकिन देखिए हमारे दर इसी तरह से थोड़ी सी नरम और सौफ्ट भिंडी खाना पसन करते तो मैं इस टाइम पर गैस बन कर दूगी और आप देख सकते हो हमने प्यास को पहले बहुत ज्यादा फ्राय नहीं किया था लेकिन भिंडी के साथ जब यह फ्राय हुई है तो प्यास भी अच्छी तरह से पक गई है सारे मसालों का फ्लेवर भिंडी में बहुत अच्छा आता है और चट पटे से फ्लेवर वाली भिंडी बनकर तयार होती है तो अब लास्ट में हम डालेगे इसमें बारी कटावा हरा धनिया और टेस्ट भी बर जाता है भिंडी का अब हरा धनिया डालकर भी मिक्स कर लेते हैं और गैस बनकर करके गर्मा गरम यह भिंडी को हम डिश आउट कर लेते हैं पांस से दस मिनट में ये भिंडी हमारी बनकर तैयार हो गई है और अच्छी तरह से पक भी गई है ये देखे ये देखे बिंडी हमारी अच्छी तरह से गल गई है ये देखे तो आपके उपर है अगर आप क्रिस्पी करारी भिंडी खाना पसंद करते हो तो एक से दो मिनट तेज आट पर कर लोगे ना तो क्रिस्पी हो जाती चलिए गर्मा गरम हम ये चटपटी सी भिंडी को डिश आउट कर लेते ये देखिए मज़ेदार सी भिंडी हमारी बनकर तैयार है कितनी चटपटी और मसाले से भरपूर दीख रही है हर एक भिंडी पर मसाल अच्छी तरह अगरा से विशाठ रहे हैं और बहुत ही चटपटे से फ्लेवर वाली है ये तो आप मेरे तरीके से एक बार जरूर बना कर देखना हम ने इसमें बारी कटी भी हरी मिर्ची भी डाली है ठोड़ा ऐसा चटपटा सा फ्लेवर देने के लिए चाट मसाला दाला है लेसन बारी याद कर Bundes fiance आपने दोस्तों रिषचेद ही ज्याद से सबस्क्राइब करशेड अपने दूओर इंद्व रिषदा है जाद से सब्सक्राइब कर दे अपनों बहुत सारा खैल रखर दूआओं में हमें भी याद रखें भी मिलते इंशाल लाइक नई रेसीपी के साथ अल्लाहाफीज अल्रहाद अल्रहाचज है भी याद झाल